गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कल हम लोगों ने पढ़ा indigenous games of India का पार्ट वन। यह क्लास सिक्स का इंग्लिश है, JCERT बोर्ड क्लास सिक्स का इंग्लिश का यह सिक्स्थ यूनिट है। इसके पहले मैंने पाँच यूनिट तक पढ़ा दिया है और कल मैंने इसका फर्स्ट पार्ट पढ़ाया था। इंडिजिनस गेम्स मतलब होता है स्वदेशी खेल। तो हर देश के कुछ स्वदेशी खेल होते हैं और स्वदेशी खेल क्या है, है ना, इसे स्वदेशी क्यों कहा जाता है, ये सारी चर्चा हम लोगों ने कल किया था। इसमें कुछ खेलों की चर्चा मैंने कल की थी, जिसमें से है अष्टपद, है ना, जो कि शतरंज के जैसा है। और इसके बाद हम लोगों ने चर्चा किया था पिट्ठू के बारे में, जिसमें सात पत्थर होते हैं, जिसे एक के ऊपर एक टावर बनाकर रखा जाता है और नेक्स्ट टीम का काम होता है, जो अपोनेंट टीम होता है उसको गिराने का प्रयास करता है और एक टीम उसे सजाने का प्रयास करता है। इसमें एक टेनिस बॉल का प्रयोग किया जाता है। आप इसे पीछे वीडियो, पिछले वीडियो में देख सकते हैं। अगला खेल हम लोगों ने पढ़ा था गोटे, या तो जिसे गोटी कहते हैं, जिसमें पांच पत्थर होते हैं। एक पत्थर को हवा में उछाला जाता है और जब तक वो लौट कर आता है उसके पहले ही, जब तक वो लौट कर आता है उसके पहले हमें चार में से एक को पिकअप करना पड़ता है। अब हम लोग जो है आज फोर्थ जो गेम है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। कंचा या गोली, जिसे कंचा भी कहा जाता है या गोली भी कहा जाता है। ये शीशे की गोलियां होती है। This game is played using marbles called kancha और गोली। यह जो खेल है वो मार्बल का प्रयोग करके किया जाता है, जिसे कंचा कहते हैं या कहीं-कहीं गोली कहा जाता है। हम लोगों ने इसे बचपन में काफ़ी खेला है और आज भी कई लोग खेलते हैं। There are various versions ranging, ranging from easy to more complicated ones. इसमें बहुत प्रकार हैं, कुछ सिंपल भी हैं, कुछ उन्हें कॉम्प्लिकेटेड टाइप्स के भी हैं। Basically the players need to hit the selected target kancha using their own marble. Basically मुख्य रूप से इसमें क्या किया जाता है, बहुत सारी गोलियां होती है, है ना, और उस गोलियों में से किसी एक को सेलेक्ट करके उसे हिट करना पड़ता है, ठीक है, उसे हिट करना पड़ता है। मेन फंक्शन इसका इतना ही रहता है। And the winner takes the kancha of the rest of the player. और जो विनर होता है, जो सही निशाना लगा देता है कंचे पर, कंचे पर जो सही निशाना लगा देता है, है ना, उसकी, उसको ही सारा मार्बल्स मिल जाता है, सारी गोलियां मिल जाती है। नेक्स्ट खेल हम लोग देखते हैं। हम लोग देख रहे हैं स्वदेशी खेल, indigenous games of India. Hide and seek, ये बहुत ही प्रसिद्ध खेल है, कुछ बड़े लोग भी इसे खेलते हैं। लुका छिपी का खेल इसे कहते हैं, आंख मिचोली का भी खेल इसे कहा जाता है, है ना। तो इसे hide and seek is one of the oldest and most popular games among children even today. आज भी कई लोगों का जो सबसे प्रसिद्ध गेम है, प्रसिद्ध गेम मतलब बहुत लोकप्रिय गेम है, वो क्या है? हाइड एंड सीक है। हाइड मीन्स छिपना होता है, सीक मीन्स ढूंढना होता है। इसमें एक व्यक्ति आंख बंद करता है और सभी लोग छिप जाते हैं और निश्चित समय के बाद वो सबको ढूंढने का प्रयास करता है। In this game one player closes his or her eyes. इस खेल में कोई एक प्लेयर, चाहे वो लड़का हो या लड़की, अपनी आंखें बंद करता है for a little time, time from the seeker, एक निश्चित समय के लिए, टाइम टर्म द सीकर है ना। <clears throat> While the other players hide, जबकि दूसरे जो खिलाड़ी हैं वो छिप जाते हैं। The seeker then opens his eyes, उसके बाद जो ढूंढने वाला होता है, खोज करता होता है, वो अपनी आंखें खोलता है and tries to find the hiders, और जो छिपे हुए लोग हैं उनको ढूंढने का प्रयास करता है। The hiders try their best not to be found by the seeker, और जो छिपे हुए हैं वो प्रयास करते हैं कि वो मुझे ढूंढ नहीं पाए, because क्योंकि the first one found is the seeker in the next round. तो जो पकड़ा जाता है, जो पहले जो मिल जाता है, है ना, वही अगली बार के लिए सीकर बन जाता है, उसी को आंख बंद करना पड़ता है और फिर ढूंढना पड़ता है। But if one of the hiders comes out of the hiding place, लेकिन उनमें से यदि कोई छिपा हुआ व्यक्ति निकल जाता है एंड टचेज द सीकर, और जो खोजने वाला है उसको पीछे से टच कर देता है, है ना, जनरली शॉटिंग, और प्रायः एक शब्द बोला जाता है जनरली शॉटिंग आउट धप्पा, उसे धप्पा कहते हैं। The seekers remains the same in the next round, तो अगले राउंड के लिए भी जो खोज करता है, जो सीकर है, वो चेंज नहीं होता है। मैंने करना यह है कि अगला हमें टच करे उसके पहले किसी एक को ढूंढ लेना है। The game can be played indoors as well as outdoors, इस खेल को घर के अंदर भी और बाहर भी खेला जा सकता है। इसके बाद सबसे मनपसंद खेल गिल्ली डंडा है ना। This game is played even today in the rural areas, आज भी ग्रामीण इलाकों में इस खेल को खेला जाता है। एंड सम टाउन्स, और कुछ शहरों में भी। It is played with two sticks, यह दो छड़ी के द्वारा खेला जाता है।
A large one called a danda, एक जो बड़ा होता है उसे डंडा कहते हैं, which is use to hit the smaller one, जिसे एक छोटे लकड़ी को हिट करना पड़ता है, मारना पड़ता है, जिसे गिल्ली कहा जाता है, the gilli. Standing in a small circle, एक छोटे से सर्कल में खड़े होकर के, the player balances the gilli on a stone, जो खिलाड़ी है वो गिल्ली को बैलेंस करता है, on a stone somewhat like a seesaw, जैसे कि वो देखा गया हो। The players then use the danda to hit the gilli at the raised end. उसके बाद प्लेयर्स जो है उस गिल्ली को टच करता है, मतलब ऊपर उठा करके मारता है, वो चाहे वो जितना दूर जा सके, which flips into the air, जो कि हवा में उछल जाता है। While it is in the air, और जब यह हवा में होता है, the players strikes the gilli, तो जो खिलाड़ी है उसे गिल्ली को टच करता है, हवा में रहता है उसे इसमें फिर से स्ट्राइक करता है, मतलब मारता है, hitting it as far as possible, और इतना जितना संभव हो सके उतना दूर उसे मारने का प्रयास करता है। हैविंग स्ट्रक द गिल्ली, है ना, और गिल्ली को स्ट्रक करने के बाद the player is required to run and touch the pre agreed point. तो पहले से जो पॉइंट डिसाइड किया जाता है, तो जब तक वो गिल्ली आता है तब तक उसे दौड़कर वहाँ जाना पड़ता है। आउटसाइड द सर्कल, सर्कल से आउट होकर के, before the gilli is brought back by an opponent, जब तक कि जो विरोधी है या साथ में जो खिलाड़ी खेल रहे हैं उस गोली को उस सर्कल के अंदर नहीं लाता है। This aspect of the game is similar to runs in cricket और होम रन्स इन बास्केटबॉल। और यह इस प्रकार का मैंने समझा जाता है, इसे समझ सकते हैं कि जैसे क्रिकेट में रन लेने के लिए दौड़ते हैं या तो बेसबॉल में जो है अपना, अ, सर्कल में होम में आने के लिए दौड़ा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट खेल है, सेवेंथ गेम है स्पाइनिंग टॉप, है ना, लट्टू को घुमाना, ठीक है। ये तो काफ़ी मज़ेदार खेल है। It is properly known as, इसे दिख नहीं रहा है, लट्टू इन हिंदी, हिंदी में प्राय इसे लट्टू कहा जाता है। This game is more popular among boys, लड़कों में यह खेल काफ़ी पसंद किया जाता है। Spinning toys are made of wood and at its bottom ये pointed nail is fixed for getting the centre of the gravity while its spins. यह प्राय लकड़ी का बना होता है, लेकिन इसके नीचे जो है एक माने कांटी या लोहे का माने पिन जैसा लगा होता है ताकि उस पर वो घूम सके, है ना, उसकी ग्रेविटी को जो है वो पूरा संभाल सके, ठीक है, जब वो स्पिन करे, जब वो घूमे तो। ये string is use to get the starting spin of the top, और एक स्पिन का माने एक धागे का प्रयोग किया जाता है, एक स्ट्रिंग का, एक स्ट्रिंग का प्रयोग किया जाता है और उसे लपेटा जाता है उसके टॉप तक। And also be lifting the spinning top, और इसे बिल्कुल टॉप तक रखा जाता है। मतलब Lattu has very simple rules, Lattu का बहुत सिंपल रूल है। All the players have to go for spinning the top at the same time for the toss, माने जब टॉस होता है तो एक साथ सबको जो है अपने लट्टू को घुमाना पड़ता है। It is decided by the top being spun and picked up quickest with the rope as quickly as possible. जितना जल्दी हो सके, जितना जल्दी संभव हो सके उतना जल्दी अपने लट्टू को घुमाना है ना, यही इसमें प्रतियोगिता होता है और जिसका देर तक घूमता है उसे विजेता माना जाता है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोग पढ़ रहे हैं JCERT English class 6 का ये सिक्स्थ यूनिट है, है ना। इसमें हम लोग indigenous games of India, indigenous games of India के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं, आगे का खेल है कितकित या जिसे हॉपस्कॉच भी कहते हैं। यह प्रायः लड़कियां खेलती है। कितकित, हॉपस्कॉच और स्टेपू is a game loved by children, इसे बच्चों के द्वारा बहुत प्रेम किया जाता है। मोस्टली पॉपुलर एमोंग गर्ल्स, प्रायः यह जो है लड़कियों के द्वारा पसंद किया जाता है, लोकप्रिय है लड़कियों में ये। It is called by different names in different regions, इसे अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। लाइक पांडी, कहीं से पांडी कहते हैं इन तमिलनाडु, तमिलनाडु में पांडी कहते हैं। कुंटे बिल्ले इन कर्नाटका, कर्नाटका में इसे कुंटे बिल्ले कहते हैं। खाने इन कश्मीर, कश्मीर में खाने कहा जाता है। एंड सो ऑन, इसी प्रकार अलग अलग जगह पर अलग अलग इसके नाम हैं।
जनरली ए चौक और a small brick piece is use to draw a blocks on the ground. प्रायः एक स्मॉल माने एक चौक से या तो एक छोटा ईंट से माने ज़मीन पर ज़मीन पर ज़मीन पर जो है ब्लॉक्स माने छोटा छोटा घर बना लिया जाता है। Each player takes turns to start being the starting line and tosses her marker ये cap a clay tile piece in the first block. तो <clears throat> एक छोटा टुकड़ा होता है, है ना, उसे फेंका जाता है और बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट से सब शुरू करते हैं। Then she और he has to hop over the first block. उसके बाद उसे फर्स्ट ब्लॉक तक माने कूद कर जाना पड़ता है। Block to the second one and then continue hopping the eighth block. और एक एक करके आठ ब्लॉक तक इसी प्रकार उछलते हुए पहुंचना पड़ता है। And back to the first block, और फिर से फर्स्ट ब्लॉक में आना पड़ता है। In this game all hopping is done on one foot. ये सारा खेल जो होता है वो एक पैर से होता है, एक पैर से ही उछलना पड़ता है इसमें। Unless there are two lateral blocks, जब तक कि दो आमने सामने ब्लॉक नहीं आ जाए। Where the players can land both feet, जहां दो ब्लॉक अगर लेटरल हो तो वहां वो दोनों पैर रख सकता है। अब हम लोग एक इंटरनेशनल गेम के बारे में भी जानेंगे जो हमारा स्वदेशी भी है और इसे इंटरनेशनली खेला भी जाता है। वो क्या है? कबड्डी है। ठीक है, तो कबड्डी के बारे में हम लोग जानेंगे। कबड्डी और हुतुतु is a contact sport that originated ancient India, जो कि प्राचीन भारत में इसका मतलब विकास हुआ था, ओरिजिनेट हुआ था, उद्भव हुआ था इसका। In the international team version of kabaddi, जो कि इंटरनेशनल में से क्या कहा जाता है? कबड्डी कहा जाता है। पहले हुतुतु कहा जाता था। Two teams of seven members, सात सात सदस्य के दो टीम होते हैं। Each occupy opposite halves of field ten metre into thirteen metre, दस गुना तेरह मीटर का फील्ड मिलता है सभी को। इन केस ऑफ मैन, अगर आदमी हो तो, पुरुष हो तो, and eight into twelve metre in case of women, और महिलाएं अगर खेल रही हो तो आठ गुना बारह मीटर का जो है फील्ड उन्हें दिया जाता है। Each has three supplementary players, प्रत्येक के पास तीन जो है एक्स्ट्रा प्लेयर होते हैं, पूरक प्लेयर होते हैं, खिलाड़ी होते हैं। Held in reverse, the game is played with twenty minute, twenty minute के अंदर इस खेल को खेला जाता है। Halves and Five minute half time break during the which teams exchange side. और पाँच मिनट का हाफ टाइम होता है जिसमें दोनों साइड जो दोनों टीम जो है एक दूसरे का साइड चेंज करते हैं, एक्सचेंज करते हैं। मतलब अगर ये और बी टीम है तो दोनों एक दूसरे का स्थान ले लेते हैं, मतलब फील्ड बदल जाता है। अब हम लोग टेंथ खेल और ये अंतिम खेल है, इसके बाद हम लोग कुछ और चर्चा करेंगे। अंतिम खेल है खो खो, है ना। खो खो भी भारत का स्वदेशी खेल कहा जाता है, ठीक है। It is one of the most popular tag games in India. यह भारत में बहुत मतलब लोकप्रिय खेल है। It consist of two teams, one team sits kneel in the middle of the court. एक सीट जो है घुटनों के बल बैठता है, एक टीम जो है उसमें घुटनों के बल बैठता है, माने ग्राउंड में एक पंक्ति में, ये row which adjacent members facing opposite directions, और उसका डायरेक्शन क्या होता है, ऑपोजिट होता है। The team that takes the shortest time to tag all the opponents in the field wins. वह टीम जो कि सभी को कम समय में टैग कर पाता है, है ना, वह टीम जीतती है। So aren't these games interesting? तो क्या ये सारे खेल जो है क्या रोचक नहीं है? बिल्कुल रोचक हैं, मुझे तो काफ़ी रोचक लगा। अब आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आप लोगों को ये खेल कैसा लगा। Try to play them at a school and home. इसे अपने घर में, अपने स्कूल में और घर में खेलने का प्रयास करें विथ योर फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ। तो इस वीडियो में हम लोग इतना ही चर्चा करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके क्वेश्चन आंसर को कवर करूंगा, ठीक है, इसके इंपॉर्टेंट वर्ड्स को भी और इसका जो क्वेश्चन आंसर है, ये सारा जो क्वेश्चन आंसर है सभी के बारे में डिस्कस करूंगा। तब तक आप मेरी जो व्हाट्सअप नंबर है उसमें कमेंट कर सकते हैं और इन क्वेश्चंस को का आंसर लिख करके भेज सकते हैं। अगर आपका जवाब सही होता है तो आकर्षक आपको प्राइज दिया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। हम लोग पढ़ रहे थे indigenous games of India, भारत के स्वदेशी खेल। जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।